अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my YouTube channel. Guys, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे howtoconvertfractionintopercentage by using two easy method. So video start करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। टॉपिक स्टार्ट करते हैं गाइज़। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक फ्रैक्शन लिखी हुई है जिसको हम आज की वीडियो में percentage में कन्वर्ट करेंगे by using two easy method. इसके लिए गाइज हम fraction और percentage के कॉन्सेप्ट का ओवरव्यू ले लेते हैं थोड़ा, then हम ये स्टार्ट करते हैं। फ्रैक्शंस मीन्स अ पार्ट और a part of whole. Like एक पार्ट या एक से ज़्यादा पार्ट की अगर हम बात कर रहे होते हैं तो उसके लिए हम fraction को यूज़ कर रहे होते हैं। जैसा कि मैं अगर यहाँ पर एक fraction लिख लेती हूँ लाइक वन ओवर फोर। सो गाइज इसमें ये हमारा एक पार्ट है और फोर हमारे टोटल पार्ट थे जिसमें से हम सिर्फ एक पार्ट की बात कर रहे हैं। सो गाइज इसमें fraction में हम बता रहे होते हैं कि टोटल पार्ट्स कितने होते हैं और हम उनमें से कितने पार्ट्स को डिस्कस कर रहे हैं क्वेश्चन में। Percentage की बात करें तो per means every and cent means hundred, it's means every hundred. और percentage में हम हमेशा हंड्रेड नंबर की fraction को डिनोमिनेटर में शो करवा रहे होते हैं। इस तरीके से गाइज अगर मैं यहाँ लिखूँ twenty percent, so it's means twenty over hundred, means hundred percent में से जस्ट ट्वेंटी परसेंट की बात हो रही है। और यहाँ पे हमने हंड्रेड इसलिए लिखा है क्योंकि percentage में हम हमेशा हंड्रेड नंबर की fraction को डिनोमिनेटर में लिखते हैं। इसी तरीके से गाइज अगर हम यहाँ पर बात करें fifty percent, so it's means fifty out of hundred. Hundred में सिर्फ जस्ट फिफ्टी नंबर्स की बात हो रही है या फिर हंड्रेड percentage में से जो है वो फिफ्टी परसेंट की बात हो रही है। सो, यहाँ पे मैंने fraction लिख दी है जिसको हम कन्वर्ट करेंगे percentage में। Percentage में चेंज करने के लिए हम फर्स्ट मेथड जो यूज़ करेंगे उसमें गाइज हम fraction के डिनोमिनेटर को कन्वर्ट करेंगे हंड्रेड में, और हंड्रेड में कन्वर्ट करने के लिए गाइज हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को सेम नंबर से मल्टीप्लाई करवाएंगे ताकि हम इस fraction के डिनोमिनेटर को हंड्रेड बना लें। इसके लिए गाइस हम फोर को डिवाइड करेंगे हंड्रेड से ताकि हम मालूम कर सकें कि फोर के टेबल में हंड्रेड कितनी टाइम्स पढ़ने पर आता है। सो, यहाँ पे गाइस मैं सिंपली फोर को डिवाइड करवाऊंगी हंड्रेड से। फोर के टेबल में वन नहीं आता तो गाइस हम दो नंबर्स को कंसिडर करेंगे, फोर टू ज़ा एट, then minus करेंगे टू, then zero हमने एज it is लिख लिया है। फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, यहाँ पे हमारे पास वैल्यू ज़ीरो आ चुकी हैं और हमारे पास आंसर आ रहा है ट्वेंटी फाइव। फोर का टेबल अगर हम ट्वेंटी फाइव टाइम पढ़ेंगे तो गाइज हमारे पास हंड्रेड आ जाएगा।
और 25 ही गाइज वो नंबर है जिसको मैं मल्टीप्लाई करवाऊंगी फ्रैक्शन के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से, ताकि हम डिनोमिनेटर में 100 के नंबर को बना सकें और अपने क्वेश्चन को आगे सॉल्व कर सकें। यहाँ पर गाइज मैं लिख लेती हूँ वन ओवर फोर और अब हम 25 को मल्टीप्लाई करवाएंगे न्यूमरेटर से भी और इसी तरीके से डिनोमिनेटर से भी। जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे सो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, देन ट्वेंटी फाइव को जब हम फोर से मल्टीप्लाई करवाएंगे या फोर को ट्वेंटी फाइव से, तो गाइज हमारे पास आ जाएगा हंड्रेड। सो इट्स मीन्स के हंड्रेड परसेंट में से ट्वेंटी फाइव परसेंट है जिसकी बात हो रही है और ट्वेंटी फाइव परसेंट ही हमारे पास आंसर है। ये था हमारा फर्स्ट मेथड। अब मैंने यहाँ पे गाइस दोबारा वो फ्रैक्शन लिख दी है और अब हम इसको सेकंड मेथड से सॉल्व करेंगे, जिसमें गाइस हम टोटल पूरी जो भी हमारे पास फ्रैक्शन आ रही होती है उसको हम मल्टीप्लाई करवा देते हैं हंड्रेड से। जैसे कि मैं यहाँ पर कर रही हूँ, यहाँ पे मैंने ये फ्रैक्शन लिख दी है, देन इसको मैं मल्टीप्लाई करवा दूँगी हंड्रेड से। फोर वन ज़ा फोर, देन फोर का टेबल अगर हम ट्वेंटी फाइव टाइम पढ़ते हैं तो हमारे पास हंड्रेड आ जाता है। अब गाइज यहाँ पे हमने सिंपली करना क्या है, क्योंकि वन आ चुका है डिनोमिनेटर में, सो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव। इस तरीके से भी गाइज हमारे पास ट्वेंटी फाइव परसेंट हमने मालूम कर लिया है, फ्रैक्शन को हमने परसेंटेज में कवर कर लिया है, कन्वर्ट कर लिया है। तो गाइज ये हमारे दो मेथड थे जिनके थ्रू हम पर, फ्रैक्शन को परसेंटेज में कन्वर्ट कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।